आननलो प्रति दिन जिवन का में आपका स्वागत है मुझे खुशी है कि आप इसे सुन रहे हैं और मेरा विश्वास है कि ये कारेकरम परमिश्वर के साथ अपना रिष्टा सुधारने में आपकी मदद करेगा यदि आप हमें से बहुतो जैसे हैं क्योंकि कभी-कभी मैं भी ऐसी होती हूँ मैं अच्छी बाते करना चाहती हूँ मेरे पास अच्छी योजना होती हैं और अज गया कारिता के बराबर नहीं होती है और केवल परमिश्वर के आगयाओं को मानने से ही हमारे जीवन में सच्चे आशिशों की बरसाथ होती है इसलिए हेम्टन वर्जीनिया से प्रस्तूत है हमारा ये संदेश किसी को क्षमा करना चाहते हैं तो सम्मनता और चंगाई के उपदेश सुनने से कोई लाब नहीं होगा आपको कुछ और करना होगा जैसे कि कुछ किताबे मंगवाईये, कुछ टेप्स, एक नोटबूक, एक बाइबल, एक सब्द कोश और एक सब्द सुची और अब आपको पढ़ना है और वास्तों में यह कहते रहना है, सुनो शैतान, मैं क्षमा करने की प्रवृति छोड़ रही हूँ, कोई फर्क नहीं है कि मैं क्या सोचते हूँ, क्या अनुभव करती हूँ, चाहे मेरे साथ कितना बुरा हुआ हो, मैं परमेश्वर की इच्छा का पालन करूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए बहाने बाजिस से बचिये कि ये तो बहुत कठीन है, तुम्हें नहीं पता, मुझ पर क्या अभीती है, ये बहुत मुश्किल है, मैं ये नहीं कर सकती, ये ठीक नहीं है आप स्वयम्स से ये पुछिए कि आपके किन किन बातों के लिए परमेश्वर आपको क्षमा करें और बस दूसरों को माफ करने में आसानी हो जाएगी, आमें एक राध डेव ने मुझसे ऐसी बात कही, जो बात उसके स्वभाव के विप्रित थी, वैसे तो वह एक प्यारा, मस्त मौला इंसान है, लेकिन उसने जो भी कहा, उससे मेरे सम्मान को बहुत ठेस पहुँची है और बस मैं भिखर गई, परमेश्वर ये तो ठीक नहीं है, उससे मेरा सम्मान करना चाहिए और सम्मान का प्रदश्ण करना चाहिए अब तो आप ही उससे समझाईए, मैं बिल्कुल असंतुलित हो गई और वो बात भूला नहीं पाई अगली रात तक फिर पविद्रा आत्मा ने मुझे कहा क्या तुम्हे वो हजारों आउसर याद है जब तुमने डेव का अपमान किया, क्या तुम वो भूल गई, जबकि मेरा प्रेतन था जबकि तुम अतीत में पुरुषो द्वारा शोषण के अनुभव से उबर जाओ, हाँ मुझे याद है मैं उन्हों सरों को भूली नहीं तुम्हे याद है अनेक बार डेव ने तुम्हारे वहवार पर कोई आपति नहीं जताई हाँ मुझे याद है मैं वो नहीं भूली तो मेरे अनुसार इस बार के लिए उसे माफ कर दो आज चरह यह होता है हम कैसे सोच लेते हैं कि दूसरा हमारी बावना है समझ जाए तुम्हे समझना चाहिए कि मुझे कैसा लगता है और जाना चाहिए कि मुझे पर क्या भीती है लेकिन हम उनको उतना समझने की कोशिश कोशिश नहीं करते हमारे पास तो बचने का रास्ता है लेकिन वो रास्ता दूसरों के लिए नहीं है योहना तेहरा का दो जब शैतान शमोन के पुत्र यहुदा इसकर योती के मन में ये डाल चुका था कि उसे पकड़वाए तो भोजन के समय इशु ने ये जानकर कि पिता ने सब कुछ मेरे हाथ में कर दिया है और मैं परमिश्वर के पास से आया हूँ और परमिश्वर के पास जाता हूँ भोजन से उठकर अपने उपरी कपड़े उतार दी और अंगोचा लेकर अपनी कमर बांधी तब बरतन में पानी भर कर चेलो के पाउँ धोने और जिस अंगोछे से उसकी कमर बंदी थी उसी से पोचने लगा जब वो शमोन पत्रस के पास आया तब पत्रस ने उससे कहा हे प्रभू, क्या तु मेरे पाउँ धोता है? इश्व ने उसको उत्तर दिया जो मैं करता हूँ तु उसे अभी नहीं जानता परं तो इसके बाद समझेगा क्योंकि मैंने तुम्हे नमूना दिया है कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ क्या है? तुम भी वैसा ही क्या करो तुम ये बाते जानते हो और यदि उन पर चलो तो धन्य हो क्योंकि मैंने तुम्हें नमुना दिखा दिया है कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है, तुम भी वैसा ही करो इशु ने उसको उत्तर दिया, जो मैं करता हूं तु उसे अभी नहीं जानता, परन्तो इसके बाद समझेगा अब हम वचन सत्रा देखते हैं, तुम ये बाते जानते हो और यदि उन पर उन पर चलो तो धन्य हो आपने कभी बाइबल पढ़ते समय अंश, प्रिखांकित किये होंगे और दुबारा बाइबल पार्ट करते समय इस अंश तक पहुँचकर फिर से पीले रंकी पिले रंकी से हाई से इसे गहरा किया होगा, फिर एक और बार किसी पादरी द्वारा पढ़ते समय और पुना इस अंश पर पहुँच होंगे लेकिन इन सबसे कोई अंतर नहीं पढ़ता प्रश्न ये है कि क्या आप किसी के पैर दो रहे हैं? मैं यहां शाब्दिक रुप से बेसिन, पानी और पैर दोनी की बात नहीं कर रही ये तो उधारन के लिए कहा गया था ताकि आप समझ सके कि एक दुसरी की मदद करनी चाहिए दुसरों के काम आना चाहिए उनके लिए कुछ करने का प्रैतना करना चाहिए तो हमें रोज खुछ से पूछना चाहिए वास्तों में हम दुसरों के लिए क्या कर रहे हैं? किस प्रकार दुसरों की मदद कर रहे हैं? किस प्रकार दुसरों की मदद कर रहे हैं? ओ पर मिश्वर मैं सही मौके काई इंतजार कर रहा हूँ तो फिर इंतजार ही कीजी मेरे सामने दूसरों की अपेक्षा कहीं ज्यादा समस्या है, वो हमेशा रहेंगी मैं आपसे कुछ पूछ रही हूँ दूसरों के लिए आप क्या कर रहे हैं क्या आप किसी चहरे को मुस्कान मुस्कान दे रहे हैं आप मार्क दर्शन बन सकते हैं, उच्छा बढ़ा सकते हैं, रशन साग कर सकते हैं, धन दे सकते हैं, सहारी का हाथ बढ़ा सकते हैं, अपनी कोई ऐसी चीज दे सकते हैं, जिसके आपको नहीं, दूसरों को ज्यादा जरूरत है, कोई बहुत जरूरत मंद है, लेकिन उसके पा मैं जानती हूँ कि ऐसा होना चाहिए क्योंकि बहुत सालों तक मैं इसाई धर्म की पक्की अनुयाई रही हर अईवार चड़ जाती थी, वहां काम करती थी, मेरा नया जन्म हुआ था और मुझे विश्वास था कि अगर मैं मरती तो स्वर्ग अवश्य जाती, लेकिन मैं किसी को अपने साथ नहीं ले जाती, तो असली बात ये है कि हमारा जीवन ऐसा हो कि हमार पास जो है उसे पानी की इच्छा दूसरे करें, हम उन्हें ये न बताएं कि हम इसाई हैं, वो हमसे पुछा आप मैं ऐसे कौन सी बात है, आमीन, मैं कुछ सालों तक निया मे कुछ नहीं कर रही थी, कुछ भी नहीं, मैं जानती हूँ कि आप यहां काफी समय से हैं, लेकिन अपनी चेतना जगाई ये, ये बात समझे, ये समझे में किसी के लिए कुछ नहीं कर रही थी, क्योंकि मेरी मान सीखता बहुत संकुछ इती, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होग मेरे अंदर बैठा रोबोट सिर्फ अपना स्वार देखता मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा बीब, बीब, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा ये रिकॉर्ड मेरे दिमाग में हमेशा गुंजता रहता इसका एक कारण इसका एक कारण तो मेरी परवरिश का तरीका था मेरी सही देखबाल करने वाला कोई नहीं था इस डर से कि कोई मेरी मदद नहीं करेगा मैं स्वेम अपनी देखबाल करने लगी क्योंकि क्योंकि मुझे किसी पर विश्वास नहीं था अतीत के अभाओं का रोना हमेशा नहीं रो सकते इसलिए मैं अपने रास्ते चलती रही लेकिन इस तरह जीने के लिए एक बहाने की आर्ड बनाती रही हम ऐसा नहीं कर सकते मैंने चोट खाई है, मैं विश्वास नहीं कर सकती जानते हैं क्या करना होगा, इससे उबरना होगा आपको फिर चोट लगेगी, फिर सक्षमा कर दीजिए योहना तेरा का सत्रा, तुम ये बाते जानते हो और यदि उन पर चलो, तो धन्य हो तुम ये बाते जानते हो, और यदि उन पर चलो, तो धन्य हो तो हम इसाई लोग इतने दुखी क्यों हैं? मेरे अनुसारिस दुख का कारण बहुत धिक ज्यान की अधिक तारे खांकित बाइबल की धेरोप्रतियां और अध्यात्मक्याकरशक उस्तकाला हैं, लेकिन घरों के बंद अरवाजों के पीछे पूरी निश्क्रियता कुछ लोग अपने इसाई दोस्तों के बीच अच्छी छवी बराने के लिए चर जाएंगे, वहाँ काम करेंगे, वहाँ उनकी प्रशन सा होगी, लेकिन घर के दरवाजे बंद करते ही, अगर पती या पत्नी या बच्चे कोई मांग करें, अब तुरंत बोल उठेंगे, क् का बारा तेरा कहता है, घूम जाओ यानि पश्चा ताप करो! पश्चा ताप का अर्ध दुख अनुबवव करना नहीं है, बलकि इसका अर्ध है, इससे बाहा निकलाओ, निकलाओ, और परमिश्वर के पास आते रहो, तब तक इससे दबाते रहो, जब तक सारी बाधाएं पार कर परमेश्वर से संबन स्थापित न हो जाए मैंने जिन चीजों का वचन तुम्हे दिया है मुसा वो सब तुम्हे दूँगा जहां तक तुम्हारे कदम जाए वहां तक स्थान दूँगा आगे बढ़ो और उसे ले लो भावनाओं को दबा दो, अपना नियंत्रन मन को मत सौपो लगाम भावनाओं के हाथों में मत दो, अपनी इच्छाओं के शासन में मत रहो मुझे ये सही नहीं लगता तो फिर जो तुम्हें सही लगता है वही करो चाहे तुम्हें कुछ महसूस हो लेकिन फिर भी नहीं अगर आप परमिश्वर के वास्ते ऐसा कर रहे हैं आप ऐसा नहीं सोचेंगे अगर आप परमिश्वर के प्रदी इमानदार हैं आप कहेंगे आप जानते हैं कि मैं उनका सर काटना चाहता हूँ लेकिन क्योंकि मुझे आपसे प्रेम है और क्योंकि आप मेरे भीतर ऐसे भाव नहीं देखना चाहते हैं, मैं सब कुछ बुला दूँगा, मैं सब कुछ बुला दूँगा और मुस्कुराने लगूँगा जब आप परमिश्वर की इच्छा नुसार चलते हैं, क्योंकि आपको उनसे प्रेम हैं, तो आपकी इंद्रिया ऐसा कर रही है ऐसा हो रहा है जब आप इन पर ध्यान नहीं देते, ये समाप तो हो जाएंगी, शक्ति हीन हो जाएंगी क्योंकि भोजन नम मिलने पर हर चीज समाप हो जाती हैं, मर जाती हैं लेकिन जब तक इन्हें इनका भोजन देते रहेंगे पहाड़, पहाड़ का एक चक्तर और लगाते रहेंगे सच मुझ मेरे पहाड़ की तली में कुछ खल बला अठ हो रही है, मैं बस उसके चक्कल लगा रही हूँ, चक्कल लगा रही हूँ वही चीज़, हर बार जब भी डेव कुछ ऐसा कहें, जो मुझे ना पसंद हो, मैं पलट कर वार करती थी, हमेशा फैसला कर लेना चाहती थी, खुद को सही साबित करने का प्रेतना करती थी पर मैं अपनी मिनिस्री को बढ़ाना चाहती थी एक सुबब पवित्रा आत्मा ने शांत स्वर में उसे कहा मैं रात के मैं रात के कपड़ों में ही थी मैं नीचे अपने कारेले वाले घर में थी जहां हम रहते थे और प्रात्ना कर रही थे परमेश्वर हमारी मिनिस्ट्री की प्रगती हो मैंने शैतान को कोसा उसके उपर अधिकार किया तुम मेरी मिनिस्ट्री की उन्नती नहीं रोक सकते मैं इश्व की नाम से तुम्हें धमकाती हूँ परमेश्वर की संतान के रूप में मेरी भी अधिकार है मैं विश्वासी हूँ तो पवित्रा आत्मा बोला देखो जोयस मैं तुम्हारी मिनिस्ट्री के लिए और कुछ नहीं कर सकता यह कदम भी आगे नहीं बढ़ेगी जब तक तुम मेरा कहां नहीं मानोगी अपने पती का सम्मान करो और फिर वो कुछ नहीं बोला यह परमिश्वर कि आप इससे समझाएंगे मुझे नहीं लगता कि मैं आपका मतलब समझ सकी हूँ ओ ओ मैं समझ गई और वो और वो कुछ नहीं बोला परमिश्वर के साथ संबंद बनाने की प्रक्रिया में मैं इस बाधा को दूर नहीं कर पाई मैं परमिश्वर के किसी वर्दान को इस बाधा को दूर किये बीना नहीं प्राप्त कर सकती थी कभी मत कहो परमेश्वर, ये कभी मत कहो जब परमेश्वर तुमसे कुछ करने को कहे, मैं नहीं कर सकती, क्योंकि परमेश्वर तुमसे कोई ऐसा काम नहीं करवाएगा, जिसकी सामर्थ्य शक्ति तुम्हारे अंदर ना हो. परमेश्वर जब भी तुमसे कुछ करने को कहे, उसे टालो मत, कभी मत टालो, अगई के अधिया एकी दूसरी आयत, सिनाओं का योहवा यू कहता है, ये लोग कहते हैं कि योहवा का भवन बनाने का समय नहीं आया है. तो परमेश्वर ने भविश्य द्वक्ता के माधियम से 18 वर्ष पहले उनसे बात कर उन्हें कुछ करने को कहा, और वो कहते रहे हम करने जा रहे हैं. हम करने जा रहे हैं, पर अभी अनुकुल समय नहीं है. टाल मटोल से ब्रह्म भी उत्पन होता है, क्योंकि जब हम बहानी बनाते हैं, तो अपने मन में खुद को सही मान लेते हैं, वैसे हमें किस चीज की प्रतिक्षा है. हम सब ऐसे समय की प्रतिक्षा कर रहे हैं, जब सब कुछ आसान हो जाए. हमें कुछ न करना पड़े, कोई त्याग न करना पड़े, यह आदत अच्छी नहीं है. अब परमेश्वर हमें कोई कारिय सौपे तो उसे तू रंद करो जब तक वे इंतिजार करने को न कहे जब परमेश्वर कोई कारिय करने को कहे उसे तू रंद करो इंतिजार मत करो फिर यहोवा का ये वचन हागे भविश्वद वक्ता के द्वारा पहुँचा क्या तुम्हारे लिए अपने छट वाले घरों में रहने का समय है जबकि ये भवन उजाड पड़ा है। परमिश्वर का घर बनाने के लिए उनसे भेट लाने को कहा गया और वो कहते रहे अभी समय नहीं आया, अपनी अपनी चाल चलन पर ध्यान करो, तुमने बहुत बोया परन्तो थोड़ा काटा, तुम खाते हो परन्तो पेट नहीं भरता, तुम पीते हो परन्तो प्यास नहीं भुचती, तुम कपड़े पहनते हो परन्तो गर्मा आते नहीं, और जो मजदूरी कमाता है वे अपनी मुझे में उत्सा नहीं है। जब यहाथ में थोड़ा सा पैसा आता है, शैतान चुरा लेता है। पता नहीं क्यों मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं होता। साथ व्याथ में कहा गया है, सीनाओ का यहवा तुमसे यूं कहता है। सीनाओ का यहवा तुमसे यूं कहता है, अपने अपने चाल चलन पर सोचो, पहार पर चड़ जाओ और लकड़ी ले और इस भवन को बनाओ और मैं इसको देख कर प्रसन होंगा। इमानदारी से सोचो, कुछ लोगों को लगता है कि क्यों वे परमिश्वर के वचन नहीं सुनते क्योंकि आपने पिछली आगिया का पालन तो किया ही नहीं। कभी-कभी हम परमिश्वर के वच्चन न सुनने का बहाना करते हैं, क्योंकि वो हमारे मन माफिक नहीं होते हैं, हम सोचते हैं कि वो कोई और बात कहेंगे युहना 21 15 आयत में इश्व पत्रस से क्या कहते हैं, पत्रस क्या तुम उसे प्रेम करते हो, हां करता हूं, फिर पुछा तुम उसे प्रेम करते हो, हां करता हूं, उन्होंनों फिर से यही सवाल पुछा पाइबल कहती है कि पत्रस दुखी हो गए प्रभू ने वही सवाल तीन बार पुछा फिर फिर इशु ने अठरवी आयत में कहा मैं बड़ी गंबिरता से बता रही हूं कि जब आप युवा थे तब अपनी इच्छाओं से अपनी कमर बानकर जहां भी चाहें वहाँ जाते थे फिर जब आप बूड़े हो जाएंगे तो अपना हाथ फैलाएंगे और कोई और ही आपकी कमर बानकर जहां आप जाना नहीं च जाएंगे पर आपको इसकी परवा नहीं होती कि आप यहां किस प्रकार जी रहें और कुछ समय के लिए आप उसके आदी हो जाते हैं परन्तु मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगी यह संदेश सुनने के बाद आप कुछ ऐसे होंगे इस तरह से इसका अर्थ यह नहीं कि परमिश्वर हमसे प्रेम करना छोड़ देगा परन्तु यह है कि वो उसका वच्चन और उसका विश्वास सुनने के लिए हमें प्रेरित कता है और यदि हमने ऐसा नहीं किया तो अंततव आपकी परिस्थिती को छूलेगा अब अपने ही बच्चों के बारे में सोचिए अब मैं कहा रही हूँ छोटी जोनी अगर तुमने फिर वैसा किया तो मैं तुम्हारी परिस्थिती को परिस्थिती को छूलूंगी अब जोनी कृपिया ममा की बात सुनना क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मैं तुमसे तुम्हारी बाइक एक हफ्ते के लिए ले लूँ प्लीज मममा की बात सुनना क्योंकि मैं पूरे दिन तुम्हें एक कोने में खड़ा नहीं नहीं करना चाहती और यदि छोटा जौनी अपनी मनमानी करे तो यदि ममा जौनी को तो यदि ममा जौनी को चाहती है नी संदे यदि आप अपने बच्चों को चाहते हैं तो उन्हें सजा देना या उनसे उनकी कोई प्रिया वस्तू ले लेना आपको जरूर तकलीफ पहुचाएगा पर यदि वे आपके प्रिया है तो आप ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे जिससे उनको तकलीफ हो या उन्हें दुख पहुचे परमेश्वर की इच्चा के अनुरुप परिपक्व इस्तुरिया पुरुष बनना चाहते हैं तो ये जरूरी है आमीन उसनी कहा तुम जो चाहे वो करते थे पर अब सिप पत्रस तुम मेरा अधिकार में हो मैं तुमें चलाओंगा और मैं तुमें कुछ ऐसी जगों पर ले जाओंगा जहां शायद तुम जाना नहीं चाहोगे और तुम कुछ ऐसे हालातों से गुजरोगे जिनमेंसे तुम गुसरना नहीं चाओगे मैं पत्रस के उत्तर से हमेशा चकित होती हूँ बच्छन 19 उसने इन बातों से संकेत दिया कि पत्रस कैसे मृत्यू से परमिश्वर की महिमा करेगा और तब उसने उनसे कहा मेरे पीछे होले पत्रस ने मूड़कर उस चेले को पीछे आते देखा जिससे इश्वर प्रेम रखता था जो योहन अतो और ये मेरी राय है मैं कोई नया सिध्धान्त बनाने की कोशिश नहीं कर रही हूँ परन्तु पत्रस का व्यक्तित्व जानते हुए क्योंकि मैं पत्रस जैसी हूँ पत्रस एक क्रियाशल व्यक्ति था और योहन ना प्रभू इश्व के पास रहकर कहता परमिश्वर की साथ आपके रिष्टे के विशे में गंभीरता से सोचने का निर्नाई लेने के लिए मैं आपको प्रोचसाहित करना चाहती हूँ खुद को मामूली ना समझे उन लोगों की तरह न बनी जिनका एक पैर परमिश्वर के राजिय में है और दूसरा इस संसार में परन तो आप अपने विश्वास पर द्रड बने रहे और अपने पूरे रदय से उसकी सेवा करें मैं याद रखे अवग्या कारिता आशिशित होने में सबसे बड़ी रुकावट है मैं नहीं जानती के परमिश्वर आपसे किस विशय में वहवार कर रहा है पर मैं बता सकती हूँ कि वो अपना मन नहीं बदलेगा इसलिए सबसे शांती पूर्ण और हलडाई बात ये है कि आप जरसे परमिश्वर के साथ सहमत हो जाईए जाने और जैसे हम पूरे संसार में मसी के प्रेम को बाठते हैं तो आप हमारे साथ सहभागी हो जाएं